हेलो बच्चों कैसे आप सुब है वो भी आला फाइन बच्चों आज हम लोग हमारा exercise 1.2 का question no.7 करेंगे question no.7 करने से पहले हम लोग को कुछ trigonometry के 11 science के formulas revise करने होंगे क्योंकि वो भी काम आने वाले हैं आपने एक चीज नोट किये होगी कि मैंने को substitution का table आपको याद नहीं करा है जैसे आपकी textbook में दिया है क्योंकि उसको याद करने की जुरूरत ही नहीं आपको फॉर्मलेस प्रॉपर ली याद है अगर आपने फॉर्मलेस पर ग्रिप बनाए वी हैं तो आप खुद बहुद समझ आ जाएगा आपको कि कहां पर क्या substitution करना ह है तो यहां पर बच्चों हम लोग क्या करेंगे कुछ फॉर्मलेस को रिवाइस करेंगे जो बेसिक हमारे ट्रिग्रिमेटरी के फॉर्मले हैं फिर हमारा question no.7 पर हम जाएंगे question no.8 मैं आपको आज ही कराऊंगा आज से हम लोग हमारा shortcut वाला series स्टाट करेंगे question no.8 को seconds में चुटकियों में कैसे solve कर सकते हैं वो मैं आपको आज सिखाऊंगा इसके बात के lecture में बोई record करूंगा मैं तो पहले question no.7 को सीखते हैं उससे पहले इसमें जो formulas लगेंगे वो आ इसे एक formula हमारे पास है sin2x का formula sin2x का formula क्या होता है वो होता है 2 sinx into cosx ध्यान रखेगा यहाँ जब 2 है 2 times है twice of the angle है तो यहाँ पर उसका आधा है ध्यान रखेगा अगर यह x होता तो क्या लिखते है 2 sin x by 2 जो भी यहाँ पर angle होता है उसका आधा करना है x by 2 into cos x by 2 आता ठीक है उसके बाद 1 plus cos x का formula this is 2 cos square x by 2 very important 1 minus cos x का formula बहुत काम आने वाला है यह सब 1 minus cos x का formula 2 sin square x by 2 इसके अलावा इसके अलावा और formula इसके है और cos x का एक formula है क्या है वो cos square x by 2 minus sin square x by 2 समझ में आया clear है तो यह साथी चीज़ें आपको ध्यान रख लिए है ठीक है इसके बाद इसके बाद आगे बढ़ते है आगे क्या है और sin 2x के formula है sin 2x का 10 के terms में formula क्या है 2 10x upon 1 plus 10 square x समझ में आगया clear है और cos 2x के भी formula है cos 2x का 10 के terms में formula क्या है यह सब काम आएगा अभी बहुत important है subscription वाले में तो बहुत जारा काम आने वाला है यह सब ठीक है तो 2 tan x upon 1 plus 10 square x यह हमारे पास है सब्सक्राइब क्या हो गया इसके लावा इसके लावा नेक्स पार्ट क्या होगा 7 में जैसे 10 2x का formula है 10 2x का formula क्या है 2 tan x upon यहां देखो sin 2x और 10 2x से बिल्कुल वैसे सिरियां पर sin का फ़रगे यह होता है 1-10 square x सब्सक्राइब क्या है साइन 3x का formula वो क्या होता है साइन 3x का formula होता है 3 sin x minus 4 sin cube x इसके बाद हमारा cos 3x का formula वो होता है 4 cos cube x minus 3 sin x बड़े काम की चीज़ें यह आपको भी सब्सुलीशन में काम आने वाली है सारी चीज़ें और वी कुछ formulas काम आएंगे हम लोगों सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करने में तो क्या होगा उपन करेंगे तो यहां कर रहा हूं समझने की कोशिश करो अब मैं क्या कर रहा हूं उसको यह जो वन है इसको मैं लिखे रहा हूं cos square x by 2 plus sin square x by 2 कोई फर्क नहीं पड़ता identity है 1 क्या होता है cos theta plus sin square 1 होता है तो cos square x by 2 plus sin square x by 2 क्या होगा 1 होगा प्लस यह जो sin x है न यह जो sin x है देखो समझो sin 2 x है sin 2 x को क्या लिखा हम इने 2 sin x into cos x अब sin x है आधा यह x है यहां पर तो यहां पर जो angle होगा वो उसका आधा होगा यहां फॉर्मुला क्या बनेगा यह बनेगा 2 sin x into क्या बनेगा cos x x by 2 2 sin x by 2 into cos x by 2 बस समझ में स्क्वेर और यह क्या आपका 2 into यह क्या a है और यह क्या आपका b है यानि आपने a किसको माना sin x by 2 को माना उसका square a square तो a square plus 2 a b plus b square क्या होता है a plus b the whole square यानि ऐसे लिख सकते हैं इसको sin x by 2 plus cos x by 2 the whole square समझ आ रहा है क्या बोलां में clear है तो याद रखेगा one plus sin x को क्या लिखा जा सकता है इसको लिखा जा सकता है sin x by 2 plus cos x by 2 the whole square इसी तरीके से अगर यहाँ माइनस होता तो यहाँ भी माइनस आता अगर यह माइनस होता तो a square minus 2 भी plus b square यहाँ पर समझा गया तो one plus sign x क्या होता है one plus sign x होता है sign x by 2 plus cos x by 2 the whole square और one minus sign x क्या होता है sign x by 2 minus cos x by 2 the whole square समझा आया क्लियर है तो इस तरीके से मैंने आपको यह समझा दिया कि यह जो formulas हैं कैसे आये हैं तो इसमें विलकुल भी गबराना नहीं अभी यूज होने वाला है काम आएगा हम लोग को यह सब तुमको मैंने बता दिया आप जो हैं लोग क्या करेंगे हमारी एक्सराइस करेंगे ठीक है आजो फॉर्मलेस पर बना और यह सब याद होने चाहिए आपको ठीक है देखो है एक traces ऐसे लास्ट वाला है सही बटना लेता हो सब्सक्राइब हिसे याद नहीं रहता है निया किकर लेटे तो लेकिन अगर याद करनेंगे थे सब्सक्राइब लिए सब्सक्राइब होत्त फोड़ों फोटने में आपको लिए यह पॉन्हां रिकां हमारे एक्सराइब 1.2 का question number 7 exercise 1.2 का question number 7 यह जो है हमारा इसको समझते है क्या दिया वाई? differentiate the following with respect to x आपको differentiate करना है वही कहानी let y is equal to cot inverse of cot of e raise to x का square है ठीक है? तो यह आपको दिया गया है I hope आपको नजर आ रहा है हाँ आपको नजर आ रहा है इसके हम लोग नीचे से लिखेंगे ठीक है? clear है? तो वही कहानी क्या करोगे? बोलो जल्दी से क्या करोगे? वही लिखोगे differentiating with respect to x therefore क्या जाएगा? dy by dx is equals to यहाँ पर बोले लिखे, cot inverse of cot theta क्या होता है? जल्दी से बोलो तो अपने को पताएगे तो आपको differentiate किसका करना है? e raised to x square का तो derivative किसका लेंगे? e raised to x square का अब यह आपको क्या नजर आ रहा है? यह आपको नजर आ रहा है composite function e raised to x नहीं है उसका base है, उसका form है तो form क्या है? e raised to x तो पहले form का फिर function का फटा-फट बतावली से क्या होगा? e raised to x square का क्या होगा? e raised to x square इंटू derivative किसका लोगे? x square का लोगे तो e raised to x square इंटू 2x समझाया? क्लियर है? यह सब क्या बताऊं है? पहला सवाल तुमारा हो गया इतना आसान था यह आईए दूसरे सवाल पर चलते है दूसरा सवाल हमारा क्या कहता है? रब कर देते हैं उसको चलिए आईए तो हमारा second question क्या कहता है? उसको देखते हैं second question हमारा जो है वह आपका y is equals to let y is equals to cosec inverse of 1 upon cos of 5 raised to x यह अपने पास है ठीक है? चलो भी, देखो क्या अगर सकते हो? 1 upon cos को क्या लिख सकते हो? 1 upon cos को sec लिख सकते हो? तो यह क्या रहेगा? cosec inverse of यह क्या रहेगा? sec 5 raised to x सब्जमे आगया? अगर यहाँ cosec है तो bracket के अंदर या तो cosec हो या तो sec हो अगर यहाँ पर caught है तो bracket के अंदर या तो caught हो या तो 10 हो अगर यहाँ पर sign है तो bracket के अंदर या तो sign हो या तो cause हो सब्जमे आगया? यही पकड़ना है तुमका अगर यह तुमने पकड़ लिया तो ITF के अडिरेटर निकालना तुम्हारे बाए हाथ का खेल है बहुत ईजी ली निकाल सकते हो तो सब्जमे आगया? यह तुमको बताया था मैंने कैसे लिख सकते हो therefore y is equals to cosec inverse of जल्दी बताओ क्या होगा? cosec 90 minus theta बताया था मने? pi by 2 minus 5 raise to x समझ में आगया? clear है? cosec inverse of cosec theta is theta pi by 2 minus 5 raise to x अब differentiating with respect to x तो dy by dx is equals to pi by 2 तो 0 है अरे constant है ना भई pi by 2 minus 5 raise to x 5 raise to x a raise to x log है a raise to x का form है ना तो answer क्या है? minus 5 raise to x log 5 समझ में आगया? मुझे निग लगता मुझे इसको check करने की विजरूत है यह इतना easily हम ले निकाल लिया ठीक है? clear हो गया? चलो यह भी हो गया तीसरे सवाल पर चलते हैं तीसरा सवाल क्या है? तीसरा सवाल हमारा है तीसरा सवाल है let y is equals to cos inverse of under root of 1 plus cos x divided by 2 समझ आ गया? अब देखो यहाँ पर फिर से आगी का निवाई 1 plus cos x का formula इसलिए पहले फार्मुला तुमको कराया है मैंने समझ आ रहा है क्या बोलना हमारा? 1 plus cos x का होता है? अल्दी बटाओ 1 plus cos x is 2 cos square x by 2 और 1 minus cos x is 2 sin square x by 2 तो यहाँ पर तो यहाँ पर तो क्या लगएगा? cos inverse of पहले तो यह लगाओ क्या हो जाएगा? 2 cos square x by 2 क्यों x by 2? क्योंकि यहाँ x है यहाँ अंगल हो यहाँ पर उसका अधा हो गए 2x होता तो यह x होता यहाँ 3x होता तो यहाँ 3x by 2 होता समझ में आगे 2 और 2 खतम हो गए तो बचा ही क्या? यहाँ से square root भी खतम हो जाएगा तो cos inverse of square root को भी काट दो cos x by 2 cos inverse of cos theta is theta x by 2 इसका derivative निकाल हो फटा फट y dash differentiating with respect to x 1 by 2 समझ आगे ना? 1 by 2 बार जाएगा x का derivative with respect to x क्या होगा? 1 समझ आगे इतना असान है तो formula पर ग्रिप बनाओ formula अगर नहीं आता है तब तो तुम गड़बड करोगे इसलिए पहले formula करा है मैंने रोंगो ठीक है? चलो आजो इसके बाद question number question number 5 5th question क्या कहता है? 5th question कहता है y is equals to tan inverse of 1 minus tan of x by 2 divided by 1 plus tan of x by 2 सब्समें आगे ये तुमारे पास क्या है? सब्समें सब्समें इसको solve तो उसको solve करने के लिए आपको एक formula लगेगा कौन सा formula लगेगा? ये formula मुझे याद दी मैंने बताया तरी नहीं बताया था बताया देता हूँ है क्या होगा? देखो जाए अंसर अगर आपके पास क्या है? अगर आपके पास 10 a प्लस b है तो उसका formula होता है 10 a प्लस 10 b 10 a प्लस 10 b अपान 1 माइनस 10 a 10 b सब्समें आ गया? clear है? ये formula के list में आड़ कर लेना अगर नहीं पता है अगर यहाँ माइनस है तो यहाँ माइनस आ जाएगा और यहाँ पर प्लस आ जाएगा मतलब क्या? मतलब यह हुआ कि अगर ऐसा है एक एक करके बता देता हूँ अगर 10 a माइनस b है तो क्या होगा? 10 a माइनस 10 b अपान 1 प्लस 10 a इंटू 10 b अगर किसी बच्चे ने नहीं सिखा तो मैं डीटेल में समझा देता हूँ तो यहाँ पर मैं क्या अरेंज करूंगा? समझो जरा तो यह फॉमले याद रखना अभी अगर हमने इंक्लूड किया इससे पहले शायद मा भूल गया होगा इंक्लूड करने करे तो इसको इंक्लूड कर ले ना चलो अब मैं क्या करूंगा देख जाएंस यह जो आपका 1 है मुझे पिताओ 10 की डिवल में 1 का बाता है 45 पे 45 को रेडियन में बोलो यानि टैन पाइबाइबाइफॉर प्चो टैन पाइबाइबाइफ्उर उट्चो तो कि जगापर 10 पाइबाइबाइफ्वर लिख सकते हैं हां से लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है तो therefore मैं क्या करूंगा देखो, y is equal to tan inverse of, यह मैं क्यों कर रहा हूँ, मैंसले कर रहा हूँ, क्योंकि मैं directly इसको हटा नहीं सकता हूँ, मैं tan inverse of, tan theta हो या quarter theta हो तो हटा सकता हूँ, तो क्यों ना हम इसको convert करने के इसमें कोशिश करूँ, तो बड़ा smart arrangement देखे, यह 1 के जगा पर आप क्या लिखोगे, tan pi by 4, minus यह क्या है, tan of x by 2, तो बड़ा smart arrangement देखे, समझाय है, clear है, tan a minus tan b upon 1 plus tan a 10b, समझाय है, clear है, तो वही तो format बन गया, क्या formula असका, tan a minus b, tan a minus tan b upon 1 plus tan a into tan b, समझाय है, तो therefore क्या हो जाएगा, y is equals to tan inverse of, यह क्या हो जाएगा, tan a minus b, तो tan of क्या है, यह pi by 4 minus x by 2, समझाय है, clear है, बच्चों, tan inverse of tan theta is theta, तो इसका मतलब यह बचेगा, pi by 4 minus x by 2, अब y dash निकाल लो, जल्दी से y dash क्या होगा, इनी differentiating with respect, pi by 4 तो 0 होगा, और x by 2 क्या होगा, minus half, minus half बाहर जाएगा, x का with respect to x क्या होगा, 1, तो इतना आसान है, इसको solve करना, समझाय है, clear है, तो इसको solve क्या जा सकता है, बिल्कुल भी घबराने की जुरूत नहीं है, समझ में आ गया, तो एक चीज पकड़ लो, tan दिखा, तो bracket के अंदर क्या करोगे, या तो tan या तो cotton इंज करोगे, sign दिखातो, या तो sign या तो cos, sec दिखातो, या तो cosec, या तो sec, समझ आया, clear है, तो ये बड़े काम की चीज है, अगर तुमने ये basic चीज पकड़ लीज की, तो इस type के problem में कभी तुमको दिक्कत नहीं होने वाली है, समझ आया, चलो, आजो, sixth question, y is equals to cosec inverse of, cosec inverse of, 1 upon 4 cos cube 2x minus 3 cos 2x, ये अपने पास है, समझा रहा है क्या बोल रहा है, ठीक है ना, आओ, तो इसको कैसे solve करेंगे, आओ समझने की कोशिश करते हैं इसको, तो ये आपके पास, देखो दियान से क्या है, एक formula भी बताया था मैंने आपको, cos 3x का formula, क्या था वो, 4 cos cube x minus 3 cos x, यही formula था, सुझ में आगया, अब यहाँ पर, क्या है, देखो, angle क्या है ज़रा, देखो, सेम उसी format में है, यहाँ पर, यहाँ पर जब x था, यहाँ पर क्या था, 3x था, यानि जो भी यहाँ पर angle है, cos x के साथ में, cos के साथ में, यहाँ पर angle 2x है, तो उसका 3 मुना क्या होगा, 6x, 2x का, into 3 करेंगे, तो क्या होगा, 6x होगा, समझ में आगया, बोलेंगे, यह क्या करना है, पहले तुम्हें क्या करूँगा, इस सी, इसको करूँगा, ऐसे, क्या आपको यह पता होगा, कि cosec inverse of 1, upon x, cosec inverse of sine of, जो भी angle है, 4 cos cube 2x, minus 3 cos 2x, समझ में आगे, यह अपन ने कर लिया, इसके बाद, इसके बाद, बच्चों, आगे क्या है, आगे समझो ज़रा, अब यहाँ पर यह चीज क्या है, इसको अपने का आप समझना पड़ेगा, ठीक है ना, clear हो गया, ठीक है, गलती करती है अपने, क्या कर रहा है अपन, इसका उल्टा कर रहा है ना, इसका उल्टा करेंगे, तो क्या हैगा, इसका उल्टा करेंगे, तो यह आएगा, आपका sine inverse of x है, यहाँ पर हो जाएगा, sine inverse of, यह क्या आजाएगा 4 cos cube 2x minus 3 cos 2x जी आने वाला है ठीक है गड़ बुड़ जाएगी बना ठीक है तो इसका जो भी होगा वो क्या होगा is equal to sin inverse of x उसका reciprocal लेकर के sin inverse कर दिया इसको क्या करोगे अभी यह उसी format का है जो यहाँ पर angle है cos के साथ में उसका 3 गुणा है जो यहाँ पर angle angle क्या है 2 है cos के साथ में उसका क्या होगा 3 गुणा मतलब 6x आएगा तो sin inverse of क्या होगा cos of 6x अब cos को sin में कैसे convert करोगे जल्दी बतो जल्दी बोल क्या करोगे यह होजाएगा आपका sin of 90 minus 6x समझाएगा साइन वस्टाइटा इस थीटा क्या होगा 0-6 एन यह आंसर आएगा minus 6 इस यह आंसर चेक कर लेते हैं इसको एक बार क्या आंसर दिया गया गया एक्सराइज 1.2 1.2 1.2 6th question 7th 6th minus 6 correct समझा आया क्लिर है तो यह भी अपने solve कर लिया आगे चलते हैं आगे क्या है इसके बाद अभी 7th question कराना है 7th question वो देखो 7th question कैसे करेंगे हम लोग तो आपको जो 7th question है वो आपसे क्या कहता है 7th question कहता है कि y is equals to tan inverse of 1 plus cos of x by 3 divided by sine of x by 3 ठीक है एंगल बराबर से लिखो समझे क्लियर है यह आपके पास है यानि क्या मैंने क्या बुला है तो आप ब्रैकेट में क्या रेंच करोगे या तो tan theta या तो cot theta सब्सक्राइब कैसे रेंच करोगे वो तुमको सोचना है आप उसको समझने की कोशिश करते हैं सबस प्लस क्या हो जाएगा य दिक वस्टु टैनिंवर्स ऑफ सब्सक्राइब क्या हो जाएगा कोशेट अपाउन क्या हो जाएगा साइन जैड हो जाएगा एंगल से में इस वच्छे से मैंने पुट कर दिए अब 1 प्लस कॉस एक्स का फॉर्मुला है तू को स्क्राइब जैड बाई टू यह आपर आएगा क्यों आएगा जैड बाई टू क्योंकि जैड लिया हमने यह क्या हो जाएगा साइड जैड का फॉर्मुला क्या होगा टू साइन जैड बाई टू इन्टू कॉस जैड बाई टू सब्सक्राइगा अब देखो ध्यान से यह 2 और 2 खतम हो समझा रहा है यह हो गया अब उसके बाद की कहानी 10 inverse of क्या होगा 10 90 minus z by 2 समझा रहा है clear है इस तरीके से 10 inverse of 10 theta जल्दी बोलो 10 inverse of 10 theta तो pi by 2 minus z by 2 समझ में आगे यह y है y dash क्या होगा 0 minus z by 2 is 1 by 2 z का तो नहीं नहीं अभी इसको पुश करेगा तो x by 6 होगा पता है यह दोनों साथ में इसको पुश करेगा और 3 तो y dash क्या होगा 0 minus 1 by 6 यह आंसर आएगा minus 1 by 6 बार आंसर चेक कर लेते हैं इसका correct है बिल्गुल सही है ठीक है चाड़ोगे स्थाप टारबस करें आएगा में दोके कि यह राँ मैं वाँ जो जाड़ोगे पुश सबस्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्ट्ट्ट्ट्ट्स एज प्याव प्याव कि उड़ें कि उड़ें कि कि प्राया थो अर्पकात एढ़ हैं रह आलने दोने तालना एब्स्भाइ यड़ीं कि उड़ा यड़ प्राहध यड़ Nossaय है कि अपुट लगा कि तो लोगता हुं। कि गर्मीपचल हुआ भूर लग़कर दोओे हुआ हुआ है वहा हुआ हुआ है कि रचल रदेशे हैं कि पोदाने जब उड़ लड़ टे लिज दे लिए सबीर है लिग एग लिए साज देख़ाः लिखाद़ ऐसे कि और सब लिए लिए लिएगां क मैं लिए साज़िए कि लिए साजसाल के लग समाचा है. और लगिए पस अख़ी, और भी झाँ लोगड़ और लोगना है, तो जो जो जब को यदारगं, तो जाँ नहीं हो स्थाः नकिए, जगड़ प्राइब को शोने हो इंग़ हैं, तुह जड़ लाई जब कि लोगड़र लुटप़ मेंनाउनाग हैं, जद जड़ दो कारी तो इसे पहले जो है हम लोग ने सेवेंथ वाला किया सेवेंथ वाला आपको मैंने समझा दिया कैसे करना है यह क्या हो जाएगा जैसे आप को टैन्वर्स लिखोंगे तो नियूमेटर डिनॉमेटर में आजाएगा उसके बाद वह क्वेश्चन बिल्कुल वही बन जाएगा जो क्वेश्चन नम्बर सेवेंथ सेम क्वेश्चन 3x को जैड मान ले ना और सेम साल्फ करके लास्ट में ज जो एक तुमको सवाल दिया गया है इसमें तो ऐसा ट्विस्ट किया है देखो इससे पहले वाले क्वेश्चन में क्या किया था नियूमेटर में क्या था नियूमेटर में साइन इक्स है ना ऐसे कुछ दिया था यहां पर नियूमेटर में कॉस एक्स कर दिया और क्या लिखोगे 90-7 X समझ में डिनोमीनेटर में यानि कॉस्ट थीटा क्या होगा साइग वान प्लस साइन एक्स का फॉर्मूला बता वगली साइन को फॉर्मूला या फिर साइन को कंवर्ट करो ना उसको वैसे मत करो यह से लिखो वन प्लस कॉस को क्या लिखो 90-7 सकते हो यह पूरे दम को तुम जेड मान सकते हो है ना तो लेट मान लिया तुमने कि 5 2 माईनस 7 X को क्या मान लिया तुमने जेड मान लिया अगर इसको जेड मान लिया तो फिर बचता ही गया बाई तो वह कहां नहीं why is equals to क्या होगा 10 inverse of जल्दी बताओ क्या होगा sine of sine z divided by क्या होगा 1 plus क्या हो जाएगा cos z हो जाएगा मैं आगे फिर से solve कर रहा देता हूँ कैसे था बताओ हमको therefore wise equals to क्या होगा 10 inverse of sine z को क्या लिखोगे इसको लिखोगे 2 sine z by 2 into cos of क्या हो जाएगा z by 2 समझ में आ रहा है clear है 2 और z को सेम मत समझ लेना समझ आ रहा है नहीं तो कुछ और टम ले लेता हूँ मैं मान लेता हूँ समझे ताके तुमको समझ में आए तो m by 2 और ये क्या हो जाएगा m by 2 समझ में आ गया ठीक है और ना कर दोगे 1 plus cos z का क्या करोगे 1 plus cos x का formula क्या है 2 cos square x by 2 तो 2 cos square m by 2 समझ में आ गया clear है 2 or 2 cancel ये और ये cancel तो बचेगा क्या therefore y is equals to tan inverse of sin by cos क्या बच रहा है आपके पास sin by cos बच रहा है तो क्या बचेगा क्या होगा इसके इंदर ये होजाएगा आपका tan m by 2 बच जाएगा समझ में आ गया clear है तो ये बच जाएगा बहुत आसान है तो है ना चलो भी तो tan inverse of tan tis theta y is equals to क्या होजाएगा m by 2 होजाएगा 1 by 2 बाहर दखो m क्या है put करो m क्या है pi by 2 minus 7x ये क्या होजाएगा pi by 4 minus 7 by 2x y अब derivative 5 by 4 का 0 7 by 2 तो आंसर होगा minus 7 by 2 चेक कर लो समझ में आगे clear है उतने बड़े दम को कैसे short करना है वो तुमको बिता दिया मैंने last minute substitute कर दिया करो है ना चलो आजो minus 7 by 2 ये ही तुमारा answer है समझे clear है तो एकदम आसानी सामने इसको solve कर लिया अब जो है आगे बढ़ता है हम लोग आगे क्या है देख देन से इसके बाद इसके बाद अब 10th question 10th question कर आता हूं 10th question क्या है समझ देंगे कुशिश करो उसको 10th question जो है हमारा वो क्या है y is equals to 10 inverse of under root of 1 plus cos x 1 plus cos x upon 1 minus cos x समझ में आया clear है तो इस तरीके से हमारे पास क्या है यह है तो 1 plus cos x का formula क्या है अभी आपको बता दिया थे मैंने यह जाएगा tan inverse of बता लिए लिए 1 plus cos x का formula क्या होगा 2 cos square x by 2 और यह क्या होगा 2 sin square x by 2 बताया थे मैंने आपको स्टार्ट में 2 to cancel है ना square root हिट जाएगा square से और cos by sin क्या होगा tan जाएगा tan inverse of क्या होगा cot of x by 2 क्या बताने का यह इतना आसान question है तो क्या होगा tan of आपको बताओ pi by 2 minus x by 2 समझ में clear है अब यह क्या रहेगा pi by 2 minus x by 2 derivative loyalty से y dash pi by 2 का 0 constant है minus half यहनि minus half इसका answer है समझे clear है इतना आसान question ही है ठीक चलो आजो इसके बाद next क्या है वो आपको बताता हूँ ठीक है चलो देखो इसके बाद जो है next वो क्या है 11th y is equal to tan inverse of cosec x plus cortex यह आपको दिया गया है समझे ठीक है ठीक है ठीक है कैसे करें किसे solve आप क्या करना पड़ेगा या तो अंदर quantum arrange करो या तो अंदर क्या कर दो tan arrange करो आपको पता है क्या करना है मैं बताऊंगा नहीं आपको सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब क्या होगा कुछ सब्सक्राइब करो 9th question